सो हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि काफ़ी अच्छे हो गए और पढ़ाई कर रहे होगे। तो यार आ, मैंने बता दिया था कि कौन कौन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जो आप केमिस्ट्री में कंप्लीट कर सकते हो आ, और अच्छा स्कोर कर सकते हो। ये स्पेशली उन बच्चों के लिए था जो अभी स्टार्ट करते हैं, दस पंद्रह दिन पहले स्टार्ट करते हैं, उनके लिए था। उसके बाद से सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है, चैप्टर तो मैंने बता दिया, अब उसमें कौन कौन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है वो उसकी हम बात करेंगे इस वीडियो में, ओके, जिससे आप कम से कम 50 परसेंट आप स्कोर कर पाओ। तो पहले देख लेते हैं कि इंपॉर्टेंट चैप्टर कौन कौन थे जल्दी से। आ, सो, पहले जो पांचों फिजिकल के जो चैप्टर थे, solid state solution, electrochemistry, chemical kinetics और सरफेस केमिस्ट्री। उसके बाद से पी ब्लॉक, और मैंने बोला था कि अगर टाइम रहे तो बायोमोलिक्यूल्स भी जरूर पढ़ना, यहाँ से भी आठ से दस नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक। तो जो टॉपिक्स मैं आपको बताऊंगा, अगर आप उतना ही कवर करते हो, उतना ही टॉपिक को कवर करते हो, तो आप ईजिली फिफ्टी प्लस स्कोर कर सकते हो, ठीक। तो ध्यान से वीडियो को देखिएगा और उन बच्चों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा जो अच्छा करना चाहते हैं, ओके। सो स्टूडेंट, पहला चैप्टर जो हम देख लेते हैं वो है सॉलिड स्टेट्स कि सॉलिड स्टेट्स में कौन कौन सी टॉपिक है जो हम लोग को एटलीस्ट कम से कम इतना कर ही के जाना है कि एग्जाम में हम लोग अच्छा मार्क्स सिक्योर कर पाए, ठीक। तो सॉलिड स्टेट्स की बात की जाए तो पहला जो टॉपिक आता है वो है classification of solid based upon different binding forces. आपको पता है कि क्लासिफिकेशन होता है, ठीक, उसमें किस किस आधार पर क्लासिफिकेशन किया जाता है, तो मॉलिक्यूलर, आयोनिक, कोवेलेंट और मेटेलिक। तो ये टॉपिक काफ़ी छोटी टॉपिक है, अबाउट दो से पाँच मिनट मैक्सिमम लगेगी। एक बार डेफिनेशन देख लेना कि क्या क्या किसका क्या क्या आपको डेफिनेशन है, क्या क्या एग्जाम्पल है, देख लेना, ठीक। हार्डली आपको पाँच मिनट लगेगा, ओके। सेकेंड टॉपिक है यूनिट सेल इन थ्री डी और two D three D lattice. अब टू डी और थ्री डी में क्या अरेंजमेंट होता है वो भी देख लीजिएगा, ठीक, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा आपका, ठीक। उसके बाद है calculation of density of unit cell. Unit cell में जो आपके जो पैकिंग, मतलब कैसे पैकिंग करते हैं, ठीक, कहाँ का इलेक्ट्रॉन रहते हैं, ठीक, तो वो देखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक। थर्ड है कैलकुल फोर्थ है पैकिंग एफिशिएंसी, सबकी पैकिंग एफिशिएंसी निकालना, ठीक, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट कैलकुलेशन है, बहुत माइन्यूट सी कैलकुलेशन है, बहुत ईजी है, तुरंत आपका कंप्लीट हो जाएगा, okay. Electrical and magnetic properties, ठीक, आ, देखो इसमें भी जो है ना मेटेलिक, मेटेलिक काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है, ठीक, तो मेटेलिक ज़रूर करना। हाँ, इसकी बात कर रहे थे हम कि इलेक्ट्रिकल एंड मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ ये कर लेना, ठीक। और छठा जो लास्ट में वो है band theory, semiconductor, conductor, insulator, इसके बारे में। तो बस ये छह टॉपिक है, मुश्किल से हार्डली से हार्डली आपको कितना देर लगेगा, आधे घंटे से पैंतीस मिनट ये सारी अच्छे से करने में, ठीक। तो चलिए नेक्स्ट चैप्टर पे चलते हैं सॉल्यूशंस पे। सो स्टूडेंट, अब हम बात करते हैं सॉल्यूशन चैप्टर की। अगर सॉल्यूशन चैप्टर को देखा जाए तो सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट टर्म जो आते हैं वो होते हैं concentration terms, जिसमें molarity, normality, formality, for mole fractions, ये सारे जो टर्म्स हैं ये आपको बहुत अच्छे आने से अच्छे से आने चाहिए और ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, अबाउट पंद्रह बीस मिनट में आप सारे टर्म्स जान सकते हो। एक वीडियो भी है मेरी concentration terms है, वो मैं आपको पिन कर दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से देख सकते हो। सेकेंड टॉपिक के ऊपर बढ़ा जाए वो है रॉल्स लॉ, हेनरीज लॉ। <clears throat> काफ़ी दोनों इंपॉर्टेंट टॉपिक है हेनरी से और राउल्ट्स लॉ से काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं, आइडियल और नॉन आइडियल सॉल्यूशंस ये भी पूछे जाते हैं, ठीक, इसी टॉपिक में आते हैं वो सब। उसके बाद पांचवा है कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज, चार कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज पढ़नी है आपको, तो जिसमें elevation in boiling point, freezing point, R L V P और ऑस्मोसिस, ये चारों प्रॉपर्टीज आपको पढ़नी है, तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट बनती है। और छठा है वन टफ फैक्टर। तो इतनी टॉपिक आप ज़रूर कंप्लीट करें सॉल्यूशन चैप्टर में। नेक्स्ट चैप्टर की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए यार अब बात कर लेते हैं इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के बारे में। तो थोड़ी ज़्यादा टॉपिक्स पढ़नी है यहाँ पे, बट काफ़ी ईजी टॉपिक पढ़नी है। अब बताओ रेसिस्टेंस, रेसिस्टिविटी, स्पेसिफिक कंडक्टेंस, कितनी छोटी छोटी टॉपिक्स है आप खुद जानते हो। तो चलिए टॉपिक जान लेते हैं। इलेक्ट्रोकेमिकल सेल्स, आपको पता है दो टाइप की सेल्फ हो, सेल्स होती है, ठीक, दोनों सेल के बारे में आप पढ़ लीजिएगा बढ़िया से, ठीक। Electro electrode potential and standard electrode potential, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखो सारी टॉपिक जो डिस्कस कर रहा हूँ वहाँ से क्वेश्चन आ ही आएंगे, ठीक। उसके बाद से सी स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, ठीक, नर्न्स्ट इक्वेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ओके। और relation between Gibbs free energy and cell potential, cell potential ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक। उसके बाद से resistance, resistivity, specific conductance, conductivity, molar conductivity, ये सारी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, ठीक। उसके बाद से एक और सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक, दो इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं बोलूँगा, फैराडे लॉ और कोलरॉश लॉ, ये दो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक। उसके बाद से बैटरीज और कोरोजन, उसके बाद से बैटरीज और कोरोजन, तो ये दस टॉपिक जिसमें से कोरोजन, बैटरी, उसके बाद से फैराडे लॉ, रेसिस्टेंस, रेसिस्टिविटी, ये सब पे टाइम नहीं लगने वाला है। टाइम आपका थोड़ा बहुत लग जाएगा नर्न्स्ट इक्वेशन कंप्लीट करने में। इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रोकेमिकल सेल्स पे दो सेल्स पढ़नी है, वहाँ पे अगर थोड़ा टाइम लग जाए, बाकी काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है ये सब, ठीक। तो ज़रूर ये सब कंप्लीट कीजिएगा, एग्जाम में आप पक्का फोड़ सकते हो इस टॉपिक से। चलिए तो नेक्स्ट चैप्टर जो बच गए हैं सरफेस केमिस्ट्री और आगे जो है उन पर बात किया जाए। चलिए तो चलो यार अब केमिकल काइनेटिक्स की बात कर लेते हैं। तो केमिकल काइनेटिक्स में काफ़ी बच्चों को प्रॉब्लम रहती है, बट वैसे ही कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, काफ़ी ईजी चैप्टर है। और इस चैप्टर की इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की बात की जाए तो उसमें आती हैं, पहला आता है रेट ऑफ रिएक्शन, एवरेज और इंस्टेंटेनियस, ये सबको समझ में आ जाता है, ये काफ़ी ईजी है, ठीक। उसके बाद है factors affecting rate of reaction, ये भी काफ़ी ईजी है, ज़्यादा देर नहीं लगेगी, अबाउट दोनों टॉपिक कंप्लीट में दस पंद्रह से बीस मिनट लगेगा, ओके। उसके बाद ऑर्डर ऑफ रिएक्शन, ये काफ़ी समझने वाली टॉपिक है, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन ये समझ में आ जाता है तो आपको पूरा चैप्टर समझ में आ जाएगा, कह सकते हैं। उसके बाद से रेट लॉ और specific rate constant, rate law और स्पेसिफिक रेट कांस्टेंट, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से इंपॉर्टेंट थोड़ा बढ़ जाता है, ओके। देखो जो जो टॉपिक बता रहा हूँ, जो जो टॉपिक मैं आपको बता रहा हूँ वो करके जाओ, काफ़ी अच्छा पूरा स्कोर करके आओगे। उसके बाद से integrated rate equation and half cell, half life sorry, यहाँ पे किसी किसी को प्रॉब्लम रहती है बट ये भी कर सकते हो। देखो हाई, जिसको इसको हाईलाइट कर रहा हूँ काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक।
ये दोनों भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद से अरिहनस इक्वेशन, अगर मात्र इतनी टॉपिक भी करके चले जाते हो केमिकल काइनेटिक्स में तो सारे के सारे क्वेश्चन बनेंगे आपसे। ओके, तो इत, इतना करो। उसके बाद से नेक्स्ट चैप्टर में चलते हैं और सरफेस केमिस्ट्री में, वहाँ देखते हैं क्या क्या पढ़ना है। सो स्टूडेंट, अब हम बात करते हैं सबसे ईजीएस्ट फिजिकल के चैप्टर का, जो है सरफेस केमिस्ट्री। तो सरफेस केमिस्ट्री में कौन कौन इंपॉर्टेंट टॉपिक है उन पर नज़र डालते हैं। तो पहला जो है एड्सॉर्प्शन, फिजियोर्प्शन और केमियोसॉर्प्शन, ठीक, ये तीन टॉपिक, इस तीन टर्म्स यहाँ आपके सबसे सारी चीज़ें क्लियर होनी चाहिए, ठीक। Next, factor affecting adsorption of gases, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जो जो फैक्टर्स है वो याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं, distinction between true solution, colloids और सस्पेंशन, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ओके, उसके बाद से लाइफिलिक, लाइयोफोबिक और मल्टी मॉलिक्यूलर एंड मैक्रो मॉलिक्यूलर, ये सारे टर्म्स आपके क्लियर होने चाहिए, ये सारी टॉपिक्स आपकी क्लियर होनी चाहिए। ओके, उसके बाद से हम बात करते हैं कोलाइड्स के बारे में, प्रॉपर्टीज ऑफ कोलाइड्स के बारे में, ठीक, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और छठी जो टॉपिक है वो है टिंडल इफेक्ट, इलेक्ट्रोफोरेसिस और कोआगुलेशन, ये तीनों टॉपिक, कोआगुलेशन, टिंडल इफेक्ट और इलेक्ट्रोफोरेसिस, ये तीनों टॉपिक आपकी कंप्लीट होनी चाहिए, ये नीचे में, ठीक, और ये सारी टॉपिक आपकी कंप्लीट होनी चाहिए। और इतना कंप्लीट करते हो तो सरफेस केमिस्ट्री में सारे क्वेश्चन आपसे सॉल्व होंगे। ओके, तो ये बातें हो गई फिजिकल की, ठीक है। पांचों चैप्टर की हमने टॉपिक डिस्कस कर लिया है और पी ब्लॉक और बायोमोलिक्यूल्स मैं आपको ये खुद से पढ़ाऊंगा। पी ब्लॉक में जो आपके चार ग्रुप हैं, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, ये चारों ग्रुप की सेपरेट वीडियो, और सेपरेट वीडियो भी पंद्रह से बीस मिनट की मैं ट्राई करूंगा, उसी में सारी चीज़ कवर करूंगा, ज़्यादा टाइम आपका नहीं लूँगा। और एक ही वीडियो में मैं सारी चीज़ मतलब हर ग्रुप नहीं पढ़ा दूंगा, पर्टिकुलर ग्रुप हर उसमें पढ़ाऊंगा, हर वीडियो में पढ़ाऊंगा। और बायोमोलिक्यूल्स में भी मैं वैसे ही करूंगा। तो ये दोनों की जो टॉपिक्स और वीडियो जो है क्वेश्चन सब आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और वीडियो पसंद आई तो ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करवाइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, ये अपने अंदर ज़रूर कैपेबिलिटी रखो कि आप कर सकते हो और अच्छा नंबर ला सकते हो। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.